Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी को लेकर बड़ी खबर मिल रही है। अमेठी और raebareli सीट का सस्पेंस जो इतने दिनों से चला आ रहा था, लगभग वो समाप्त हो चुका है। देखिए, कांग्रेसी कार्यकर्ता इस उम्मीद में थे कि वायनाड लोकसभा सीट से, चूँकि राहुल गांधी अब फ्री हो चुके हैं, चुनाव पहले चरण में वायनाड में हो चुका है और इसीलिए अब अमेठी का रुख राहुल गांधी कर लेंगे। कांग्रेस के कार्यकर्ता खासे एक्टिव amethi seat पर दिखाई दे रहे थे, पोस्टर वहां पर लगाए जा चुके थे, लेकिन अब सूत्र ये बता रहे हैं कि raebareli सीट के लिए तो प्रियंका गांधी वाड्रा ने साफ इनकार कर दिया है कि वो चुनाव नहीं लड़ने वाली हैं। अमेठी को लेकर सस्पेंस बरकरार है और अगले 24 घंटे में राहुल गांधी की तरफ से भी बता दिया जाएगा कि वो यहां से चुनाव लड़ रहे हैं या फिर नहीं। लेकिन सूत्र यही दावा कर रहे हैं कि राहुल गांधी भी अमेठी से चुनाव लड़ने को फिलहाल राजी नहीं है। एक ही परिवार के तीन-तीन सदस्यों का लोकसभा जाना या फिर सांसद बनना, ये राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के हिसाब से ठीक नहीं है और इसीलिए वो अभी raebareli सीट से प्रियंका चुनाव नहीं लड़ना चाहती हैं और राहुल गांधी वायनाड वायनाड के बाद अब अमेठी नहीं आना चाहते हैं। देखिए, आपको बताएं कि 20 तारीख को, 20 मई को पांचवें चरण का जब मतदान होगा तब अमेठी लोकसभा सीट के ऊपर भी मतदान होना है और ये पहली बार है जब अभी तक अमेठी और रायबरेली के ऊपर इतनी देर तक कांग्रेस की तरफ से प्रत्याशी का नाम नहीं बताया गया है। जितनी भी सीटें उत्तर प्रदेश के अंदर कांग्रेस के खाते में आई हैं इंडिया गठबंधन की, उन सभी सीटों के ऊपर अपने प्रत्याशियों के नाम का ऐलान कांग्रेस कर चुकी है। सिर्फ एक अमेठी और रायबरेली, ये दो सीट ऐसी है जहां से अभी तक कंफ्यूजन की स्थिति बरकरार है। ये भी आपने सुना होगा कि कैसे कहा जा रहा था कि दोनों ही भाई बहन पहले अयोध्या जाएंगे, वहां जाकर दर्शन करेंगे, माथा टेकेंगे और फिर उसके बाद अपने अपने क्षेत्र में जाकर के नामांकन दाखिल कर देंगे। अब अमेठी की अगर हम बात करें तो यहां नामांकन दाखिल करने की आखिरी तारीख 4 मई है, मतलब समय अब बहुत कम बचा हुआ है और इन सब के बीच में खबर सूत्रों के हवाले से यही है कि रायबरेली के लिए तो प्रियंका बिल्कुल मना कर चुकी हैं, अमेठी के लिए भी राहुल गांधी तैयार नहीं हो रहे हैं। robert vadra का भी नाम बीच में जरूर उछला था कि अमेठी शायद robert vadra जा सकते हैं, यहां पर चुनाव लड़ सकते हैं। जो अंदरूनी सर्वे हुआ है, कांग्रेस का जो सर्वे हुआ है, वो भी यही बता रहा है कि इन दोनों ही सीटों पर चूंकि हमेशा से ही गांधी परिवार का कब्जा रहा है और वहां की जो जनता है उसके और गांधी परिवार के बीच में लगभग एक फैमिली जैसा रिश्ता कांग्रेस मानती रही है, तो ऐसी स्थिति में कोई गांधी परिवार का शख्स अगर यहां पर जाएगा तो कांग्रेस को न सिर्फ इन दो सीटों पर बल्कि पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर फायदा हो सकता है। और इसी सर्वे को देखते हुए ही बार-बार राहुल गांधी और प्रियंका गांधी से कांग्रेस की तरफ से कहा जा रहा था कि आप आइए और यहां पर चुनाव लड़िए, क्योंकि आपका चुनाव लड़ना न सिर्फ इन दो सीटों पर बल्कि पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर कांग्रेस को फायदा पहुंचा सकता है। लेकिन अब यही लग रहा है कि कांग्रेसी जो कार्यकर्ता हैं, राहुल और प्रियंका के जो प्रशंसक हैं, उन्हें निराशा हाथ लगनी है। क्या राहुल और प्रियंका को रायबरेली और अमेठी से चुनाव लड़ना चाहिए?
इन दोनों ही सीटों को छोड़ देना क्या गांधी परिवार की एक और बड़ी भूल होगी? कमेंट सेक्शन में बताइए।